Munching सुनते ही मेरे को लगता है बहुत लोग सुनते ही एक्साइटेड हो जाएंगे और समझना चाहेंगे कि मंचिंग ये क्या सही है या क्या गलत है, इससे क्या फ़ायदा है, क्या नुकसान है। जब भी आप कुछ खाएंगे, जैसे ही आपने खाया उस खाने से एक प्रॉपर मील के जितना एसिड, चाहे वो पेप्सिन हो, HCl हो, ये सारे एसिड कॉम्बिनेशन आ जाता है। पेट में जगह नहीं है पर डबल डबल एसिड आया पड़ा है, तब वो एसिड कहाँ जाएगा और क्या करेगा? वो ही एसिडिटी का बड़ा कारण है। आयुर्वेद की माने तो 3 घंटा एक मील से अगली मील में 3 घंटे का गैप होना चाहिए। आगे जो लोगों को अल्सर हैं, हर्निया है, वो सब प्रॉब्लम्स भी यही एसिड आगे बढ़ जाता है क्योंकि आप मंचिंग किए जा रहे हैं। तो नमस्कार, मेरा नाम गौरव चौहान और मैं आयुष मिनिस्ट्री से सर्टिफाइड योगा प्रोटोकॉल इंस्ट्रक्टर और एक योगा थेरेपिस्ट। आज का सेहत की बात में हमारा टॉपिक है मंचिंग। मंचिंग सुनते ही मेरे को लगता है बहुत लोग सुनते ही एक्साइटेड हो जाएंगे और समझना चाहेंगे कि मंचिंग ये क्या सही है या क्या गलत है, इससे क्या फ़ायदा है, क्या नुकसान है, है ना। तो फटाफट चलते हैं और इस टॉपिक को आगे लेते हैं। शुरू करते हैं आज का सत्र। तो आज मंचिंग की हम बात कर रहे हैं, तो मंचिंग को समझने से पहले पहले तो हम समझें कि हमारा शरीर कैसे काम करता है। जब भी आप कुछ खाएंगे, जैसे ही आपने खाया उस खाने से एक प्रॉपर मील के जितना एसिड, चाहे वो पेप्सिन हो, HCl हो, ये सारे एसिड कॉम्बिनेशन आ जाता है। उनको पता है कि कार्बोहाइड्रेट्स आएगा, फैट्स आएगा, प्रोटीन आएगा, इनको हमें पचाना है, है ना। अब आपने खा लिया, प्रॉपर खाना खा लिया, उसके हिसाब से आपकी एंजाइम छूट गए पेट में। घंटा भर भी नहीं हुआ और आपने फिर से खा लिया। क्या खाया इस बार? सिर्फ एक चिप्स का पीस। अब जब आपने वो चिप्स खाया, बॉडी को लगा कि ये फिर से प्रॉपर कोई मील आ रही है और उसने उतना ही एंजाइम फिर से छोड़ दिया। पेट में जगह नहीं है पर डबल डबल एसिड आया पड़ा है, तब वो एसिड कहाँ जाएगा और क्या करेगा? वो ही एसिडिटी का बड़ा कारण है, है ना। तो उससे हमें बचना है। आगे जो लोगों को अल्सर हैं, हर्निया है, वो सब प्रॉब्लम्स भी यही एसिड आगे बढ़ जाता है क्योंकि आप मंचिंग किए जा रहे हैं। तो मंचिंग से मुझसे पूछें तो बचें। अब जब आपने मंचिंग की, आपने खा लिया और बीच बीच में खाए जा रहे हैं, हर घंटे मान लीजिए कुछ खा रहे हैं, इससे क्या हो रहा है? एसिड बना, वो तो एक एंगल है। दूसरी बात कि आपका शरीर सिर्फ खाना पचाने का काम कर रहा है, उसका अब एक ही काम आ गया है कि बाहर से कोई फॉरेन बॉडी आई है, मुझे उसको पचाना है। बाकी सब काम छोड़ दिए उसने, हीलिंग छोड़ दी। आपको गर्दन में दर्द था, आपकी लेग में पेन है, कहीं चोट लगी है, कोई चीज़ है, सारे काम छोड़ के उसे पचाने में लग जाएगी। तो आपका शरीर भी धीरे धीरे टूटने लगेगा और बहुत सारी प्रॉब्लम्स हैं जो आएंगी और उनका हीलिंग नहीं हो पाएगी, वो ठीक नहीं हो पाएंगी, है ना। तो इसीलिए भी आपको मंचिंग से बचना है, अपने शरीर को ठीक रखें। अब क्या है कि तो कब खाएं, ये चिप्स का पैकेट कब खाएं या ये बिस्किट कब खाएं, इसका भी समय है। आयुर्वेद की माने तो 3 घंटा एक मील से अगली मील में 3 घंटे का गैप होना चाहिए और 6 घंटे से ज़्यादा का गैप ठीक नहीं है आपके शरीर के लिए। तो खाने में आपको क्या समझ आया कि 3 घंटे का पहले तो गैप करना है, उसके बाद 6 घंटे ज़्यादा का गैप नहीं करना है। दूसरी बात, अब जब आप खा ही रहे हैं तो make it part of a meal. अगर आपने थाली देखी हो, राजस्थानी थाली देखी हो, गुजराती, जो थाली कभी आप किसी रेस्टोरेंट में जाएं उसमें आपको पापड़ भी मिलेगा, आपको मीठा भी मिलेगा, सारा कुछ मिल जाता है, सब कुछ, बड़ी थाली होती है, 30-40 कटोरियां ऐसी आपको दिखेंगी भरी हुई। वो ही प्रॉपर मील है। जो खाना है खाने के साथ खा लो। और फिर आप देखो, ये आपका एक तो मन भी मान गया, आपने चिप्स खाने थे, आपने खाने में रख लिया, प्लेट के साथ खा लिया, रादर देन उसका एक अलग से टाइम बनाया। और आप सोचोगे कि अरे ये तो चलते फिरते एक पीस खाया है, पर वो एक पीस, चाहे वो अंगूर का ही पीस हो, चाहे आपने एक फल खाया, जो खाएं अच्छी से खाएं, आधा अधूरा ना खाएं, बीच में ना खाएं, और वो आपके शरीर के लिए अंदर ठीक नहीं है। एसिडिटी तो कर ही रहा है, और भी जो आपके पित्त वात कफ का इनबैलेंस कर देता है, डाइजेशन तो गया, ऊपर से दिमाग भी आपका हिल जाएगा। आपकी बहुत सारी जो डिप्रेशन और एनजाइटी जो आजकल इतना कॉमन हो गया है, वो कहीं ना कहीं उसका कारण ये मंचिंग ही है। तो इस मंचिंग से प्लीज़ बचें, अपने आप को तो बचाएं, बच्चों को भी बचाएं। आजकल आप बच्चों को प्यार में दिखाया कि अरे सबका प्यार क्या है, बच्चे को चॉकलेट पकड़ा दी, मामी आई चाची आई चॉकलेट पकड़ा दी, वो ठीक नहीं है, है ना। बच्चों को चॉकलेट को भी मील के साथ जोड़ लें। जैसे आप खीर होती है, खीर खाते हैं, मीठे के समय पे उसे डाल दें। खाना खाने से पहले आप खीर या ऐसा कुछ खा सकते हैं, उसी में डाल दें, अलग अलग ना करें। मेरा बस यही मानना है, 3 घंटे का गैप हो, 6 घंटे से ज़्यादा का गैप ना हो, है ना। चलिए इन बातों का ध्यान रखेंगे और मंचिंग से बचें, ये आपके लिए ठीक नहीं है। चलिए ऐसे ही कुछ और टॉपिक्स के साथ आपके साथ फिर जुड़ेंगे सेहत की बात में। बहुत बहुत धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो।